वेल्कम बाक टो गार चानल दिशुपन आयोप इस तो गाइस मैंने कुछ तीन दिन पहले मैंने बताया थे कि जो इंदोर चंडिगर एक्सप्रेस है वह चलने वाली है 25 फरवरी से इंदोर को और 26 फरवरी से चंडिगर से 26 फरवरी को चलेगी इंदोर के लिए तो अब यह ज इजा मुद्दीन से ट्रेन मेरट साहरमपूर होकर और जगादरी और अंबाला रुपकर यह ट्रेन जाएगी सिधा चंडिगर और सेम ही रूट इसका रहेगा गाज़बाद और मजब अनगर यह ट्रेन नहीं रुखेगी इविन राजामंडी और धौलपूर भी यह ट्रे पचास किलोमेटर पर आर एवरेज स्पीड के साथ जिसमें मैक्सिमा परमिसबल होगी 110 और जिसकी ट्रेन में सेकिंड एसी का एक थर्ड एसी के पांच सेकिंड सिटिंग के चार कोच होंगे स्लीपर के 9 कोच होंगे यह जी एक होगा टोटल मिलाके 21 कोच इस होंगे ट्रेन इन दो से ट्रेन चलेए 25 फ़रोगे को सुबह के साड़े 5 बच कर 30 मिनट पर देवास पहुंचेगी पांच बच के चपन मिनट पर निकल जाए उसके बाद ट्रेन पहुंचेगी उज्चेन 7 बच कर 15 और 7 बच कर 40 मिनट पर निकल जाए क्योंकि आपर रेक रिवर्सल होना ह अट भचास पर शाजापूर पहुंचेगी नो तरह पर निकल जाए पांच रोड पोझेगी दस बुसकर 12 मिनट दस बसके 14 बच बनल जाए कि ब्यावर्या राजगर पहुंचेगी ऑड़ा बच कर 40 मिनट वर, 12-42 पर निकल जाए ट्रेन, गुर्णा पहुंचेगी एक बच लग 23 Stephen the Chinese मोरायना स्थाइब voter ऺंचेघी ऊवर्च exercise and फचास मिननित भाइब और मेंट निख झांचाँ लाइगी शाम के राजामनटी नहीं इसके बाद कर रूट चेंज हो गया है पूरा ट्रेन पहले नहीं दिल्ली पानीपात होते हुए जाती थी अंभाला अब ट्रेन मेरट सालमपूर जगाद्र होते हुए जाएगी अंभाला तो यहां से ट्रेन सिता रुकिएगी मेरट सिटी जंक्शन बारा बच का 55 मिनट पर पर निकल जाएगी ट्रेन गाजवाद जंक्शन नहीं रुकिए उसके बाद ट्रेन सिदा मुझाफवा नगर देवन नहीं रुकते होगे सालमपूर जंक्शन पहुंचेगी दो बच कर 40 मिनट पर दो पैतालिस निकल जाएगी यमना नगर पहुंचेगी सुबह तीन बचक फरवरी से चलेगी और यह ऑफिसले भी अनॉंस हो चुका है वेस्टन डिल्वेज ने ओफिसले अनॉंस कर दिया इस ट्रेन का तो टिकेट जल्दी खुल जाएंगे और न्ट्यस पर जल्दी ए ट्रेन आजाएगी वीकली ट्रेन है अबरी थर्ज्डे को ट्रेन सुबह को इन दोर से और सुबह को पहुंचेगी चैन डिल्दी एड़ I hope you guys like the video 09308 का वी मैं ट्रेन जल्दी बताऊंगा so stay tuned for that and do subscribe to my channel if you guys like then do subscribe to my channel like share comment and stay tuned for that next video bye